सहारनपुर में लगातार कोरोना पॉजिटिव के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, जिसमें जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग की परेशानियां भी लगातार बढ़ती जा रही है। वहीं डी आई जी उपेन्द्र अग्रवाल ने जानकारी देते हुए बताया कि तीनों मंडलों में अब तक तीस हॉटस्पॉट बनाए गए हैं। इनमें सहारनपुर में बीस, मुजफ्फरनगर में छह और शामली में चार हॉटस्पॉट चयनित किए गए हैं, जिन्हें पूरी तरह से सील किया गया है। हॉटस्पॉट एरिया में सैनिटाइजर का छिड़काव किया जा रहा है। सभी की मेडिकल स्कैनिंग की जा रही है। तीनों मंडलों में अभी तक अठारह पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं, जिसमें अब तक सहारनपुर में पैंसठ, मुजफ्फरनगर में छह केस है और शामली में सत्रह केस है।
देखिए, मंडल में जो अब तक पॉजिटिव केसेस आए हैं उसके बेसिस पे जो हॉटस्पॉट चिन्हित किए गए हैं, तो टोटल जो है तीस हॉटस्पॉट अब तक चिन्हित किए जा चुके हैं, बीस जिसमें सहारनपुर में है, इसके अलावा छः मुजफ्फरनगर और चार शामली में है। और इन हॉटस्पॉट्स को कम्प्लीटली सील करके जो वहाँ किसी भी तरह का प्रवेश और निकास इस पर प्रतिबंधित किया गया है। केवल पुलिस प्रशासन के ही लोग जा सकते हैं। हर चीज़ की जो है होम डिलीवरी की व्यवस्था की जा रही है। और इसके अलावा जो उसका नियर बाई एरियाज़ है उन सबको भी हम जो है सैनिटाइज करवा रहे हैं, सबकी मेडिकल स्क्रीनिंग की जा रही है। और अब जो है जो हॉटस्पॉट्स होते हैं उसमें से रैंडम सैम्पलिंग भी की जा रही है ताकि हम पता लगा सकें कि स्प्रेड और उस हॉटस्पॉट्स में हुआ है या नहीं हुआ है।